सो फ्रेंड्स, फाइनली chemistry का जो board exam है वो हो चुका है और हमारे पास ये कुछ एग्ज़ाम्स आ चुके हैं और हमारे स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम भी काफ़ी सही गया है क्योंकि पेपर काफ़ी इजी हो गया था, बहुत ईजी पेपर आया हुआ था। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट्स हैं, ये है 56 5 2, 56 5 1 और 56 5 3। तो तीन सेट्स हैं मेरे पास। तो इसमें हम देखने वाले हैं पेपर कैसा था भाई, बहुत ईजी पेपर था वैसे तो। तो इसमें मैं सॉल्व करने वाला हूँ अभी फ़िलहाल एमसीक्यू वाला पोर्शन। तो इसके MCQs देखते हैं हम, और एमसीक्यू यार वा-, वाकई में काफ़ी ईजी आए हुए थे, मतलब क्या ही बोलूँ मैं। चलो तो ये सेट देख लो एक बार फिर से, किस किस का ये सेट आया था। ये है 56 by 5 by 2 set 2। चलो तो शुरू करते हैं इसके एमसीक्यू देखना हम, आप भी देखना किस किस का ये एग्ज़ाम हुआ था। <clears throat> तो एमसीक्यू काफ़ी ईजी थे ऑलमोस्ट सारे, वैसे मैं सारे राइट टिक कर चुका हूँ पहले ही, और हमारे स्टूडेंट्स के भी ऑलमोस्ट सारे एमसीक्यू सही गए, कुछ एक आध को गलत करके आ गए। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, question number 1, which of the following species can act as the strongest base. तो चार ऑप्शन दिए, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस बताना है। तो पता ही होगा आपको स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होता क्या है, जिसका जो लोन पेयर है, लोन पेयर उसकी अवेलेबिलिटी जो है, अवेलेबिलिटी वो अच्छी खासी हो, मतलब इजीली लोन पेयर दे दे, इजीली डोनेट करते अपना लोन पेयर। अब यहाँ चार ऑप्शन में देख लो यार कौन कौन सा है। तो यहाँ C six H five benzene के ऊपर ओ माइनस, तो यहाँ पे तो भाई ये जो इसका नेगेटिव चार्ज है लोन पेयर, ये कॉन्जुगेशन में गया हुआ है, तो ये तो नहीं हो सकता। यहाँ भी बेंजीन है, इसका भी लोन पेयर गया हुआ है कॉन्जुगेशन में, ये भी नहीं हो सकता। अब यहाँ पे है ओ एच माइनस और आर ओ माइनस। अब ये जो आर है ये आपको पता ही होगा प्लस आई ग्रुप है, प्लस आई ग्रुप है तो ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा होगा इस साइड, तो ये नेगेटिव चार्ज डेंसिटी और बढ़ा रहा होगा, तो यहाँ पे ऑक्सीजन के लिए चार्ज रखना मुश्किल हो गया है, तो ये आराम से डोनेट कर सकता है। और यहाँ पे हम देखें तो ओ एच माइनस को तो यहाँ पे एच जो है उसका कोई इफेक्ट नहीं होता, हाँ थोड़ा बहुत माइनस आई इफेक्ट होता है लेकिन उसका कोई फर्क पड़ेगा नहीं। तो यहाँ पे जो अच्छा खासा बेस हमारा जो है वो हो जाएगा आर ओ, ऑप्शन सी इसका हो जाएगा। Question number 2, again second question, auto oxidation of chloroform in air and light produces a poisonous gas known as. तो क्लोरोफॉर्म सी एच सी एल थ्री, इसका आप ऑक्सीडेशन करोगे तो आपको पता होना चाहिए इसे सी ओ सी एल टू गैस बनती है, इसको हम बोलते हैं फॉस्जीन। फॉस्जीन, कुछ बच्चे फॉस्फीन मार के आ गए, वो गलत है, फॉस्फीन होता है पी एच थ्री।
अब पी ब्लॉक हटा दिया है भाई, तो पी ब्लॉक पर था ही थोड़ा बहुत। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ लिखा है भाई isotonic solutions have the same, क्या सेम होता है भाई? कंसंट्रेशन सेम होती है तो फिर क्या सेम हो जाएगा? तो उसका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो जाएगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर फोर अब हमारे पास है, the specific sequence in which amino acids are arranged in a protein is called its. अब अमीनो एसिड जुड़कर अब प्रोटीन बनाते हैं और वो प्राइमरी, किसी किसी प्रोटीन का प्राइमरी स्ट्रक्चर फंक्शन होता है, किसी का सेकेंडरी स्ट्रक्चर फंक्शन होता है, किसी का टर्शरी स्ट्रक्चर होता है। तो यहाँ पे राइट आंसर प्राइमरी हो जाएगा, क्योंकि प्राइमरी भी फंक्शनल होता है, जैसे कि ग्रोथ हार्मोन होता है हमारा, तो वो प्राइमरी स्ट्रक्चर में होता है। <clears throat> अब क्योंकि मैं बायो का स्टूडेंट था तो मुझे ये चैप्टर थोड़ा अच्छे से आता है और मैथ्स भी थी अपने पास। खैर चलो पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। Transition metals are known to make interstitial compounds. Formation of interstitial compound make the transition metal more hard. तो ये डायरेक्ट एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number six. Hmm, the correct name of the given reaction, ये सब रिएक्शन दे रखी है, इसका नाम बताना है भैया। तो यहाँ पे दिख रहा है कि ये क्या है, हम्म, बेंजीन डायजोनियम सॉल्ट ले लिया तुमने, एच बी आर डाल दिया कॉपर पाउडर में, तो सबको ही पता है ये गेटरमैन रिएक्शन है, गेटरमैन रिएक्शन। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। अगर यहाँ पे कॉपर पाउडर की जगह कॉपर यूज होता, मतलब सी यू बी आर यूज होता, तो वो हो जाता हमारा कौन सी रिएक्शन हो जाती, तो उस केस में वो हो जाता सैंडमेयर्स रिएक्शन। जी हाँ। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। Visha took four test tubes namely A B C and D containing, तो इसमें ये है, ए में ये है, बी में ये है, सी में ये है, सॉरी सी में ये है और डी में ये है respectively, and try to convert them into tertiary butyl alcohol. Tertiary butyl alcohol बनाना है, ठीक है। She carried out acid catalysed hydration. हमको पता है एल्कीन का अगर आप करो एसिड कैटलाइज्ड हाइड्रेशन तो अल्कोहल बन जाता है, बिल्कुल सही। और आगे क्या लिखा है, out of four test tubes that one which will give desired result. तो टर्शरी है यार, तो टर्शरी तो थ्री डिग्री हमको मिलना चाहिए। तो यहाँ पे देखो दो एल्काइल ग्रुप है, यहाँ पे एक एल्काइल ग्रुप है, यहाँ पे आके ओएच लग जाएगा, या पाई बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ थ्री डिग्री अल्कोहल बन जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सबसे लास्ट वाला डी है ये। बहुत ईजी क्वेश्चन था, मतलब इतने इजी इजी एमसीक्यू आए, अब क्या ही बोले। क्वेश्चन नंबर एट, मुफ्त के सोलह नंबर दिए इन्होंने। क्वेश्चन नंबर एट है, van't Hoff factor for KCl solution assuming the complete dissociation is. अब इससे आसान क्या ही होगा, क्या ही होगा मतलब। अब केसीएल कैसे टूटेगा भाई, के प्लस में और सीएल माइनस में टूटेगा, दो आयन टूटेंगे, मतलब एक मोल से दो मोल निकलेंगे, तो वैंट हॉफ फैक्टर टू हो जाएगा इसका। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, <clears throat> Dilution affects both molar conductivity as well as conductivity, बिल्कुल सही। डाइल्यूशन करोगे तो दोनों ही चेंज होंगी। Effect of dilution on both is, तो हमको बताना है डाइल्यूशन का इफेक्ट क्या होता है भाई कंडक्टिविटी पे और मोलर कंडक्टिविटी पे। अब ये क्वेश्चन के लिए थोड़ा आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। चाहिए मैं टिक नहीं कर रहा हूँ, पढ़ लेते हैं पहले। तो हमको पता है कंडक्टिविटी होती क्या है, पहले तो ये बताओ। कंडक्टिविटी होती है भैया यूनिट वॉल्यूम जो होता है, यूनिट वॉल्यूम, जैसे one M L volume, one M L volume का कंडक्टेंस, ठीक है। तो हम डाइल्यूट जब करते हैं तो डाइल्यूट करने से क्या होता है, अब वन एम एल में तो लिमिटेड अमाउंट ऑफ आयंस होंगे, अब आप डाइल्यूशन बढ़ाओगे तो उससे नंबर ऑफ आयंस कम हो जाएंगे, तो कंडक्टिविटी जो होती है डिक्रीज होती है, डाइल्यूशन करने पर डिक्रीज होती है। और वहीं हम बात करते हैं मोलर कंडक्टिविटी की। अब मोलर कंडक्टिविटी का फॉर्मूला पता ही होगा भाई हम तुम लोगों को, तो ये होता है conductivity into thousand divide by molarity या नॉर्मेलिटी। अब देखो डाइल्यूटेड, डाइल्यूशन करने पर कंडक्टिविटी तो इंक्रीज होती है, लेकिन यहाँ पे एक और फैक्टर है which is molarity. तो मोलैरिटी जो है, मोलैरिटी अब आप डाइल्यूट करोगे तो वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ने से मोलैरिटी डिक्रीज होगी, है ना। डाइल्यूशन से क्या होगा, वॉल्यूम इंक्रीज करेगा। अरे डाइल्यूशन से जो वॉल्यूम होगा वो इंक्रीज करेगा, वॉल्यूम इंक्रीज करने पे मोलैरिटी कंसंट्रेशन कम होगी, बिल्कुल सही। अब यहाँ दो फैक्टर हैं, डाइल्यूट करने पे के इंक्रीज होता है, मोलैरिटी डिक्रीज होती है। के इंक्रीज होगा तो मोलर कंडक्टिविटी इंक्रीज होगी, और एम डिक्रीज होगा तो मोलर कंडक्टिविटी डिक्रीज होगी। तो दो फैक्टर में से कौन सा विन करेगा? तो एक्सपेरिमेंटली हमको ऐसा मिलता है कि डाइल्यूशन करने पर जो मोलर कंडक्टिविटी होती है वो डिक्रीज होती है, तो कंडक्टिविटी, ओ सॉरी <laughs> मोलर कंडक्टिविटी जो है वो इंक्रीज होती है, इंक्रीज, क्योंकि जो मोलैरिटी है ये वाला फैक्टर जीत जाता है, मोलैरिटी वाला, ठीक है, वॉल्यूम वाला I mean. तो इसका जो राइट आंसर होगा conductivity decrease, molar conductivity increase. तो कंडक्टिविटी डिक्रीज वेयर एज कहाँ गया, कहाँ गया, molar conductivity increase and conductivity decrease. हाँ ठीक है, बी सही है, एकदम सही करके आया हमारा स्टूडेंट। <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन आ गया है। अब क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार। Which of the following cell is used in inverter. अब क्या करें अब इसमें, लेड स्टोरेज सेल होगा भाई, ऐसे इजी इजी क्वेश्चन दे दिए इन्होंने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, in which of the following molecule C atom marked with asterisk is achiral. तो ए कायरल बताना है भाई, अच्छा कायरल, सॉरी कायरल, ए कायरल पढ़ रहा हूँ मैं। तो कायरल तो बच्चे बच्चे को पता है, चारों वैलेंसी अलग होनी चाहिए। तो यहाँ C H three, C H three ये तो नहीं होगा, तो C H three B R C L C A ये बिल्कुल कायरल है, D I C H three ये बिल्कुल कायरल है, डी ये बिल्कुल कायरल, तो second third and fourth, second third and fourth बिल्कुल सही।
अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारहवा। For the reaction A plus दे रखा the order of reaction is, तो ऑर्डर बताना है इस रिएक्शन को हमको। पहली बात तो स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से ऑर्डर नहीं पता लगता, ऑर्डर पता लगता है एक्सपेरिमेंटली। हाँ, तो can't be predicted as order is determined experimentally. ये सब मैंने टिक कर रखे हैं वैसे, क्योंकि वहाँ उन्होंने क्वेश्चन पेपर में पेन चलाना अलाउड नहीं था I think. अब, अब हमारे पास आ गया असर्शन रीजन क्वेश्चन, तो पढ़ लेते हैं इसको भी। तो ए टिक करना है हमको, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation to assertion. ठीक है, both assertion and reason are true but reason is not the correct explanation of assertion. Assertion is true but ये ठीक है, ठीक है, पता है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। Paramethoxyphenol is stronger acid than paranitrophenol. तो मैंने यहाँ बनाया हुआ था ये, तो ये हो जाएगा पैरामिथॉक्सीफिनॉल। तो हमको पता है भाई ईथर ग्रुप है, ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, प्लस are से ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ाएगा, यहाँ से एच प्लस निकालोगे तो यहाँ नेगेटिव चार्ज आता है, तो ये नेगेटिव चार्ज बहुत अनस्टेबल रहेगा। कॉन्जुगेट बेस जो होने वाला है इसका रेजोनेंस की वजह से वो अनस्टेबल होगा, तो ये एसिडिक नहीं होगा, मतलब अच्छा खासा एसिडिक नहीं होगा। वहीं अगर हम पैरानाइट्रोफिनॉल की बात करें, यहाँ पे नाइट्रो ग्रुप ये जो होता है ये माइनस आर ग्रुप होता है, तो जब ये एच प्लस निकलेगा यहाँ से ओ माइनस आएगा तो इसका चार्ज ये बैलेंस कर लेगा, माइनस are के थ्रू चार्ज बैलेंस हो जाएगा, तो अच्छी बात है, ये एच प्लस आराम से लूज करेगा, इसका कॉन्जुगेट बेस जो होगा स्टेबल होगा। तो ये स्टेटमेंट तो सरासर गलत है भाई, फॉल्स है। Methoxy group show plus I effect whereas nitro group show minus, हाँ ये बिल्कुल सही है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, assertion is false but reason is true, D हो जाएगा इसका आंसर। हम्म, दिख रहा है? अरे मैं तो स्क्रीन में चेक ही नहीं कर रहा। चलो क्वेश्चन नंबर अब देखते हैं fourteen. Inversion of configuration is observed in S N two, बिल्कुल सही, एस एन टू में होता है। The reaction proceed with the formation of carbocation, ये बिल्कुल गलत है, कार्बोकैटायन बनता है एस एन वन में। तो असर्शन सही है, रीजन गलत है, असर्शन ट्रू रीजन गलत, सी ऑप्शन हो गया इसका, टिक कर रखा है मैंने पहले ही। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह भी देख लेते हैं। हम्म, the unit of rate of constant of zero order reaction and rate of reaction are the same, बिल्कुल सही। In zero order reaction the rate of reaction is independent of the concentration of reactant, ये भी बिल्कुल सही है। दोनों के फॉर्मूला चेक कर लेना आप, बिल्कुल सही है, दोनों ट्रू है। इसका मतलब इसका ऑप्शन हो जाएगा ए, इसका ए होने वाला है। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारे पास सिक्सटीन, असर्शन रीजन है ये भी। Z R and H F are almost similar atomic radius, हाँ बिल्कुल सही है।
फोर डी और फाइव डी सीरीज में होते हैं, लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन शुरू हो जाता है, इस वजह से ऐसा होता है, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या दे रखा है, this is due to lanthanoid contraction, ये भी ट्रू है, तो दोनों सही हैं, तो इसका भी ए होने वाला है। तो यहाँ पे हमने सारे के सारे एमसीक्यू जो हैं इसके इस पेपर के कर लिए हैं, और आगे के क्वेश्चन भी सारे आसान हैं। फराडे लॉ बताना है यार, और क्या बोलोगे सीधा, mass is directly proportional to charge, जितना चार्ज दोगे उतना मास लिबरेट होगा, फिर एम इक्वल्स टू कांस्टेंट आ जाएगा, जेड चार्ज, रटी रटाई चीज़ें हैं सब बच्चों की। मतलब पेपर बहुत ही ज़्यादा आसान आया था, जो भी अच्छे से पढ़ के गया उसके आराम से सिक्सटी फाइव के अराउंड मार्क्स बिल्कुल बनने ही बनने। इतनी ईजी ईजी रिएक्शन आई थी। ये देखो एनसीईआरटी का क्वेश्चन दे दिया, क्या सॉल्व करना है इसमें, एनसीईआरटी है पूरी। शो दैट द केस, अब ये एनसीईआरटी में देख लेना भाई तुम लोग, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है केमिकल काइनेटिक्स का, ये भी आसानी क्वेश्चन आया हुआ था और ये इतनी आसान कन्वर्जन दे रखी है। अब ये क्वेश्चन भी नीचे दे रखा है बायोमोलिक्यूल्स का, काफ़ी आसान। मुझे लगा बायोमोलिक्यूल से ये लोग कहीं मुश्किल सा क्वेश्चन ना बना दें, लेकिन काफ़ी आसान क्वेश्चन दिया हुआ था। Classify the following sugars into monosaccharide, disaccharide. Fructose क्या है, मोनोसेकेराइड है। लैक्टोज क्या है, डाइसेकेराइड है। ग्लूकोज मोनोसेकेराइड, माल्टोज डाइसेकेराइड हो गया। फिर आगे भी ये ऑलमोस्ट सारे इजी क्वेश्चन थे, सेक्शन सी भी इजी था। पेपर वैसे काफ़ी इजी था, इस बार मुझे लगता है टॉपर बहुत ज़्यादा होने वाले हैं केमिस्ट्री में। तो यही पेपर था यहीं तक, मिलते हैं अगले पेपर में, तब तक के लिए गुड बाय।